सवाल निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? A. C R Das, B. J B Kripalani, C. S. C. Bose, D. J L Nehru. सही उत्तर है सी. एस सी बोस। सवाल हरिपुरा, जहां 1938 में सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन आयोजित किया गया था, किस राज्य में स्थित है? A. Gujarat, B. Madhya Pradesh, C. Maharashtra, D. Rajasthan. सही उत्तर है ए. गुजरात। सवाल 1927 की बटलर समिति का उद्देश्य था। ए. केंद्रीय और प्रांतीय सरकारों के अधिकार क्षेत्र को परिभाषित करें। बी. भारत के राज्य सचिव की शक्तियों को परिभाषित करें। सी. राष्ट्रीय प्रेस पर सेंसरशिप लागू करें। डी. भारत सरकार और भारतीय राज्यों के बीच संबंधों में सुधार। सही उत्तर है डी. भारत सरकार और भारतीय राज्यों के बीच संबंधों में सुधार। सवाल 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? A. Abul Kalam Azad, B. Subhash Chandra Bose, C. Pattabhi Sitaramayya, D. J B Kripalani. सही उत्तर है बी. सुभाष चंद्र बोस। सवाल सुभाष चंद्र बोस को वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन में कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। त्रिपुरी कहाँ है? A. Calcutta, B. Pune, C. Jabalpur, D. Ahmedabad. सही उत्तर है सी. जबलपुर। सवाल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस दूसरी बार अध्यक्ष चुने गए थे? ए. हरिपुरा सत्र, बी. मद्रास सत्र, सी. त्रिपुरी सत्र, डी. कलकत्ता सत्र।
सही उत्तर है सी. त्रिपुरी सत्र। सवाल Netaji Subhash Chandra बोस किस नेता को हराकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने? A. Sardar Vallabhbhai Patel, B. J L Nehru, C. Maulana Abul Kalam Azad, D. P Sitaramayya. सही उत्तर है डी. पी सीतारमैया। सवाल सुभाष चंद्र बोस ने पट्टाभी सीतारमैया को हराया और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने। ए. हरिपुरा सत्र 1938, बी. त्रिपुरी सत्र उन्नीस सौ उनतालीस, सी. लाहौर सत्र उन्नीस सौ उनतीस, डी. मद्रास सत्र उन्नीस सौ सत्ताईस। सही उत्तर है बी. त्रिपुरी सत्र उन्नीस सौ उनतालीस। सवाल सुभाष चंद्र बोस के इस्तीफे के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने? A. Maulana Abul Kalam Azad, B. Pattabhi Sitaramayya, C. Rajendra Prasad, D. Sardar Patel. सही उत्तर है सी. राजेंद्र प्रसाद। सवाल कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन के बाद सुभाष चंद्र बोस और दक्षिणपंथी के बीच का सारा विवाद किस प्रश्न के इर्द गिर्द केंद्रित था? ए. कांग्रेस कार्य समिति का गठन, बी. रियासतों के प्रति नीति, सी. केंद्र सरकार के प्रति रवैया, डी. कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के सदस्यों की दोहरी सदस्यता। सही उत्तर है ए. कांग्रेस कार्य समिति का गठन। सवाल किस भारतीय राष्ट्रवादी नेता ने जर्मनी और ब्रिटेन के बीच युद्ध को एक ईश्वरीय अवसर के रूप में देखा जो भारतीयों को अपने लाभ के लिए स्थिति का फायदा उठाने में सक्षम बनाएगा? A. C Rajagopalachari, B. M A Jinnah, C. Subhash Chandra Bose, D. Jawaharlal Nehru. सही उत्तर है सी. सुभाष चंद्र बोस।